नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ayur science में। आज हम बात करने वाले हैं दशमूल क्वाथ के विषय में। दशमूल अर्थात दस प्रकार की औषधियों का मूल जिसमें यूज होता है उसे दशमूल कहा जाता है। दशमूल के चूर्ण को पानी में उबालकर क्वाथ बनाकर इसका यूज किया जाता है। सभी दस औषधियाँ गुणकारी होती हैं और मेनली वात रोगों में यूज़ की जाती हैं और जब इनका साथ में सेवन किया जाता है तो अत्यंत गुणकारी हो जाती हैं। अतः दशमूल हमारे शरीर में जाकर अनेक प्रकार के रोगों को नष्ट करता है। आइए जानते हैं दशमूल के सेवन से क्या क्या लाभ होते हैं। दशमूल त्रिदोष नाशक होता है। It means यह वात पित्त कफ तीनों दोषों को नष्ट करता है, बट मेनली यह वात शामक होता है। आयुर्वेद में वात को ही सभी व्याधियों का मूल माना जाता है। मीन्स वात ही विभिन्न प्रकार के रोगों को उत्पन्न करता है। दशमूल वात का शमन करके रोगों को नष्ट करता है। आचार्य चरक ने दशमूल क्वाथ को शोथहर महाकषाय माना है, अर्थात कोई भी स्वेलिंग हो तो उसमें भी यह लाभदायक होता है। आयुर्वेद में वात प्रकोप के दो मुख्य कारण बताए गए हैं, शारीरिक धातुओं के क्षय से और आवरण से। आवरण अर्थात अवरोध से। वात की प्राकृतिक गति में अवरोध उत्पन्न हो जाए तो वात उस स्थान में वेदना उत्पन्न करता है। दशमूल क्वाथ अवरोध को नष्ट करके वेदना को शांत करता है। अतः किसी भी प्रकार का दर्द हो जोड़ों में, पीठ में, कंधों में, कमर में, तो यह उसे ठीक करता है। सूतिका रोगों में यह विशेष लाभदायक है। आफ्टर डिलीवरी यह गर्भाशय की शुद्धि करता है और यूटेरस को नॉर्मल साइज में लाता है। इसे यूटेराइन टॉनिक भी कहा जाता है। जिन लोगों को बार बार बुखार चढ़ता है उन लोगों को भी इसका सेवन करना चाहिए। यह बुखार को जड़ से नष्ट कर देता है। महिलाओं में होने वाले Periods problem को भी यह खत्म करता है। जैसे इरेगुलर Periods हों तो पंद्रह से बीस दिन तक इसका नियमित सेवन करके इसे ठीक किया जा सकता है। यदि शरीर में अत्यधिक मात्रा में आम का फॉर्मेशन हो गया हो तो भी इसका सेवन करना चाहिए। यह बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करता है। इन सभी के अतिरिक्त rheumatoid arthritis, gout, epilepsy, tremors, excessive sweating, swelling, joint pain में भी उसका यूज करना चाहिए। दशमूल में पांच प्रकार के वृहद पंचमूल और पांच प्रकार के लघु पंचमूल का समावेश है। पांच प्रकार के वृहद पंचमूल में स्योनाक, पाटला, गंभारी, अग्निमंथ और बिल्व आता है और पांच प्रकार के लघु पंचमूल में सालपर्णी, कृष्णपर्णी, छोटी कटेरी, बड़ी कटेरी और Gokshura आता है। तो दोस्तों ये था इसके लाभ के विषय में। अब बात करते हैं इसके डोज की। दशमूल क्वाथ और चूर्ण दोनों फॉर्म में मार्केट में उपलब्ध है। इसे आप अपनी सुविधा अनुसार ले सकते हैं। अगर आप क्वाथ फॉर्म में लेते हैं तो पंद्रह एम एल क्वाथ को पंद्रह एम एल पानी के साथ मिक्स करके सुबह शाम ले सकते हैं। और अगर आप चूर्ण फॉर्म में लेते हैं तो चूर्ण का क्वाथ बनाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसके लिए एक से दो चम्मच चूर्ण को एक गिलास जल में डालकर पका लें और जब यह वन फोर्थ हो जाए तो उसको उतार कर छान लें और इसका सेवन करें। इस प्रकार दशमूल अनेक प्रकार के रोगों में प्रयोग किया जाता है और विशेष रूप से महिलाओं के लिए लाभदायक है। सो गाइस, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Follow Ayurveda and be healthy and happy. Thank you.